नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, भारत आज कोरोना से लड़ रहा है और साथ साथ पूरी दुनिया को लड़ने में सहयोग कर रहा है और इसका उदाहरण है कि भारत ने 80 देशों को वैक्सीन उपलब्ध कराया है। पड़ोसी देश म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव और ईरान के साथ मध्य एशिया के देश किर्गिस्तान, अजरबैजान, यूरोप के Hungary, Denmark, Iceland, check Republic, Africa के चाड, नाइजीरिया, इथियोपिया सहित कई अन्य देश व दक्षिण पूर्व एशिया के सिंगापुर, मलेशिया, लैटिन के ब्राज़ील, मोरक्को सहित कई देशों के राजनयिक ने भारत बायोटेक का दौरा किया और भारत के वैक्सीन निर्माण की क्षमताओं को देखा। भारत ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का उत्पादन सीरम इंस्टीट्यूट के साथ पुणे में और स्पुतनिक वी का डॉक्टर रेड्डीज लैब के साथ शुरू किया। अकेले भारत की इतनी क्षमता है कि वो आधी दुनिया को वैक्सीन उपलब्ध करा दे। और अगर आप पुतिन की माने तो पुतिन का कहना है कि चीन और भारत अगर मिलकर चाहें तो पूरी दुनिया को वैक्सीन उपलब्ध करा सकती है। दुनिया की 60% वैक्सीन का निर्माण भारत में होता है, यानी कि दुनिया भर की बीमारी के टीके में हर तीन टीके में एक टीका, यानी हर तीन वैक्सीन में एक वैक्सीन भारत का होता है, मतलब भारत में बनाया जाता है। यूएन भारत से 60 से 80% वैक्सीन खरीदती है। हाँ, और एक बात आप जानते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने भारत के वैक्सीन निर्माण को प्री अप्रूव्ड का सर्टिफिकेट दिया है, यानी उसे वैक्सीन बनाने के बाद अप्रूवल का सर्टिफिकेट नहीं लेना पड़ेगा, बल्कि उसे प्री अप्रूवल है कि इसके यहाँ से बनाए गए सारे वैक्सीन प्री अप्रूव्ड रहेंगे। और भारत में आपको ये भी पता शायद हो कि वैक्सीन की राजधानी मानी जाती है हैदराबाद, जहाँ पे भारत बायोटेक की स्थापना की गई है। वहाँ तो अमेरिका की यूएस एफडीए का अप्रूवल है और यूएस एफडीए का अप्रूवल को यूरोप और अमेरिका और ब्रिटेन जैसे कई देश मानक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। कई जगहों पर वैक्सीन के लिए तरजीह दी जाती है। भारत के वैक्सीन को वैसे भी कई देशों ने चीन के वैक्सीन के जगह पे ज़्यादा वैल्यू दी है, ज़्यादा तरजीह दी है कि भारत में हाल ही में 80 से ऊपर देशों को वैक्सीन निर्यात किया है और पहली खेप मुफ्त देने की बात की है, जबकि चीन वैक्सीन के लिए लोन का ऑफर दे रहा है। भारत की यहीं पर कूटनीतिक जीत होती है, इसी को वैक्सीन डिप्लोमेसी कहा जाता है। वैसे ये वैक्सीन डिप्लोमेसी अभी की बात, नई की बात नहीं है, बहुत पुरानी बात है। इसकी शुरुआत 1956 में अमेरिका और रूस के बीच पोलियो के टीके के बेहतरीन बनाने से, यानी पोलियो के टीके को और बेहतर बनाया जाए। उस समय दोनों देश के खोजकर्ता, साइंटिस्ट या आप कहिए वायरोलॉजिस्ट मिल करके आपसी मतभेद या प्रॉब्लम्स को भुला करके वैक्सीन तैयार करने में लग गए। और जिस अमेरिका में जिस टीके को यूज़ करने की, पोलियो के जिस टीके को यूज़ करने का परमिशन मिला, वो रूस के लाखों बच्चों के ऊपर परीक्षण करने के बाद मिला था। अब एक बात देखने में आ रही कि वैक्सीन डिप्लोमेसी के बल पर भारत चीन के आगे ग्लोबल पावर की जद्दोजहद चल रही है भारत और चीन के बीच में।
लेकिन भारत इस मामले में चीन से बहुत आगे है। अगर ऐसा नहीं होता तो जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल भारत के ग्लोबल मेडिकल हब या वैक्सीन हब होने पर ऐतराज़ नहीं करती। कहते हैं ना, कुछ तो बात है हम में कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, पर अगर पड़ोसी का घर जल रहा हो तो खुश नहीं होना चाहिए। और यही काम भारत कर रहा है कि पड़ोसी के घर की आग भी बुझा रहा है और अपने कोरोना की जंग भी लड़ रहा है। भारत का नेपाल के साथ संबंध हाल फिलहाल में आप लोगों ने देखा ही होगा कि वो अच्छे नहीं रहे, जिसमें चीन का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप रहा। उसके बावजूद भारत ने नेपाल को मदद किया है। बांग्लादेश ने जब चाइना की सिनोवेक वैक्सीन की एक लाख दस हज़ार डोज महंगे होने के चलते उसे रिजेक्ट कर दिया, लेने से मना कर दिया, तो भारत ने 20 लाख डोज उपहार के रूप में बांग्लादेश को भेजे थे। और इसके साथ आप ये भी जानते होंगे कि भारत जेनरिक दवाओं का सबसे बड़ा निर्माता है। जेनरिक यानी ऐसी दवाएं जो कम कीमत पे उपलब्ध कराई जाती है। भारत जहां दूसरे देशों को वैक्सीन देकर उनकी अर्थव्यवस्था में सुधार करने का प्रयास कर रहा है, वहीं चीन इसमें कई तरह के अड़ंगे लगाना चाह रहा है और अपनी विस्तारवादी नीति में बढ़ावा करना चाह रहा है। अब अगर पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ दो टीकों के इस्तेमाल की मंजूरी मिली है। एक ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन, दूसरी वैक्सीन चीनी कंपनी साइनोफार्मा की, जिसको कई देश रिजेक्ट कर चुके हैं। लेकिन दक्षिण एशिया और अफ्रीका देशों में ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका का वैक्सीन बनाने का करार भारत के सीरम इंस्टीट्यूट के पास है, इसलिए पाकिस्तान मंजूरी मिलने के बाद भी भारत से वैक्सीन नहीं मांग रहा है। यह अलग तरह की डिप्लोमेसी है, क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट भारत में है इसलिए वहाँ से वैक्सीन नहीं लेंगे, और चीन चूंकि दोस्त इसलिए वहीं की वैक्सीन लेंगे, जबकि उस वैक्सीन का कई देशों ने रिजेक्शन कर दिया हुआ है। क्वाड की बैठक से चीन सबसे अधिक परेशान है। वैक्सीन डिप्लोमेसी के मामले में चीन से भारत कहीं आगे निकल गया। सूत्रों की माने तो भारतीय वैक्सीन इंडो पैसिफिक रीजन में अधिक से अधिक भेजी जाएगी। मार्च के महीने तक, मार्च तक 28 देशों तक कोरोना की वैक्सीन चीन की ओर से भेजी गई है। कई देशों तक चीन की वैक्सीन कहने के बावजूद भी नहीं भेजी गई। वहीं भारत वैक्सीन कंबोडिया और दूसरे देशों तक चीन से पहले पहुंच गई है। भारत की कोशिश है कि देश के साथ साथ सभी अन्य देशों में तेजी से कोरोना वैक्सीन पहुंचाया जाए। हालांकि 7 अप्रैल के बाद थोड़ी इस पर रोक लगी है, क्योंकि भारत में खुद कोरोना की स्थिति बहुत ख़राब हो गई थी। लेकिन सोचने की बात यह है कि क्या यह समय इस बात का है कि कौन ज़्यादा ताकतवर है और कौन ज़्यादा बड़ा है, यह समय नहीं है इस चीज़ का। कौन ग्लोबल पावर है और कौन किस तरह का पावर है मध्य एशिया में, यह दिखाने का समय नहीं है। जब चारों तरफ आग लगी हो तो पहले आग बुझाई जाती है, और इस समय पूरे दुनिया को एक दूसरे का सहयोग करके इस बीमारी से निपटने की ज़रूरत है। लेकिन ऐसा दिख नहीं रहा है। कभी बिल गेट्स कहते हैं कि विकासशील देशों के साथ वैक्सीन का फॉर्मूला ना शेयर किया जाए, तो कभी कोवैक्सीन को इस बात के लिए रजिस्टर्ड करने के बावजूद समय लग जाता है कि अगर कोवैक्सीन आप लेते हैं तो विदेश का दौरा नहीं कर सीरम इंस्टीट्यूट वाले कोई रीज़न देकर के ब्रिटेन चले जाते हैं, यह बता के कि इन्हें बड़े-बड़े लोगों की धमकियां मिल रही थी। लेकिन कहीं भी सामंजस्य की बात नहीं चल रही है, चाहे वो बड़ी-बड़ी बातें करने वाले यूरोप और अमेरिका जैसे देश हो, या चाहे आप यह बात कर लीजिए कि चीन की स्थिति हो, चाहे कोई और देश को। इस स्थिति में अगर कोई भी ऐसा देश है जो सबसे आगे आकर के सबके सहयोग भी किया है, अपने साथ भी अपने देश में भी उसे संघर्षरत रहना पड़ा है, क्योंकि दूसरी वेव में भारत ने बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ खोया है, लेकिन उसके बावजूद पूरी दुनिया की मदद करने से ना वो पीछे हटा है और ना ही अपने विस्तारवादी ऐसी कोई नीति लागू की है जैसा कि चीन कर रहा है और जैसा अमेरिका कहीं ना कहीं वैक्सीन को आने से रोक रहा है, या यूरोप ऐसा प्रयास करते हैं कि हमारी ही वैक्सीन चले, या बिल गेट्स जैसे अपने आप को बुद्धिमान और इंटेलेक्चुअल कहने वाले लोग मूर्खतापूर्ण स्टेटमेंट दे करके अपने आप को फिलैंथ्रोपिस्ट कहलाना पसंद करते हैं। और हाल फिलहाल के कई चीज़ें तो देखने को मिल ही गई थी जो देखा था। मैं तो मानता हूँ कि ये सभी छोड़ करके हमें मिल करके काम करना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।